खबर आपको सबसे पहले बता दें, लोकसभा चुनाव को लेकर दूसरे चरण के चुनाव के लिए नामांकन लगातार चल रहा है, जिसको लेकर एनडीए और इंडिया गठबंधन अपने अपने प्रत्याशियों के नाम यानी कि कैंडिडेट को सामने ला चुके हैं और इसके अलावा कुछ घोषित प्रत्याशियों का नाम काटा जा रहा है, ये भी देखने को मिल रहा है। कहीं सपा में तो कहीं BJP अपने प्रत्याशियों को चेंज कर रही है, बदल रही है। अगर सपा की बात करें तो बीती रात को मेरठ से अतुल प्रधान के नाम को घोषित किया गया, जबकि इस सीट पर इससे पहले भानु प्रताप का नाम था, सपा के कैंडिडेट भानु प्रताप थे। वहीं गाजियाबाद सीट की अगर बात करें तो वहां पर BJP ने बीके सिंह की जगह अतुल गर्ग को इस बार टिकट दिया। इसके अलावा सपा ने मुरादाबाद से रुचि वीरा को एसटी हसन की जगह मैदान में उतारा है, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत रुचि वीरा का जो विरोध है वो भी देखने को मिल रहा है। आइए ऐसे सभी सीटों की तरफ रुख करते हैं जहां पर प्रत्याशी बदले गए हैं, क्योंकि आपको ग्राफिक्स के जरिए भी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से जो राजनीतिक दल हैं उन्होंने ऐन वक्त पर अपने प्रत्याशियों को बदला है। और ऐसे में Samajwadi Party में खासी जो असमंजस वाली स्थिति है, जो कंफ्यूजन है, वो देखने को मिल रहा है। क्योंकि देखिए तमाम सीटें UTTAR Pradesh की 80 सीटें जिन पर लगातार दलों का फोकस है। बात अगर BJP की की जाए तो पहले चरण के लिए जोरदार तरीके से तैयारियां चल रही है। मुरादाबाद में जब से एसटी हसन का टिकट कटा है उसके बाद जो समर्थक है एसटी हसन के वो काफी ज्यादा आक्रामक है, नाराज है। नाराज इसलिए भी है क्योंकि ऐन वक्त पर उनका टिकट कट गया और उसकी जगह रुचि वीरा को टिकट मिला Samajwadi Party से। और मेरठ से मेरे साथ मेरे सहयोगी नरेंद्र जुड़ चुके हैं सीधा। नरेंद्र, क्या जानकारी सामने आ रही है मेरठ से? मेरठ की अगर बात करें तो क्या समीकरण है, चुनावी माहौल क्या है और सबसे बड़ी बात यह कि ऐन वक्त पर उम्मीदवार बदले गए हैं, पूरी अपडेट जानेंगे।
बिल्कुल, जो उम्मीदवार बदले गए हैं उनमें भानु प्रताप सिंह पहले उम्मीदवार बनाए थे Samajwadi Party ने, लेकिन अब बीती रात को अतुल प्रधान को यहां से उम्मीदवार घोषित कर दिया गया है। रहा उम्मीदवार के तौर पर, लेकिन अब जो उम्मीदवार बदल दिए गए हैं उसके बाद भानु प्रताप सिंह बिल्कुल खाली हाथ खड़े हुए हैं। उन्होंने तीन दिन पहले एक वीडियो भी जारी किया था और ये बताया था कि उनका टिकट जरूर होल्ड किया गया है, लेकिन अभी भी उम्मीदवार। अब अतुल प्रधान आधिकारिक रूप से उम्मीदवार घोषित किए गए हैं। तो लोकसभा मेरठ में जो चुनावी मैदान है और वहां पर जो उतरे हुए उम्मीदवार हैं उनका ब्यौरा कुछ इस प्रकार से है कि जो रामायण के राम कहे जाते हैं अरुण गोविल, वो यहाँ भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी बनाए गए हैं।
जी,
इसके अलावा देवव्रत त्यागी बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी हैं और अतुल प्रधान के इस मैदान में आने के बाद जो मुकाबला है वो काफी दिलचस्प हो जाता है, क्योंकि ये बराबर की टक्कर वाली अगर बात कहें तो वो कहीं ना कहीं होती हुई दिख रही है।
हम्म।
भानु प्रताप सिंह बाहर के रहने वाले थे, यहाँ के परिचित भी नहीं थे। जब उनके नाम की घोषणा हुई तो लोग गूगल पर उनको तलाश रहे थे, तो उनका यहाँ से कोई लेना देना नहीं था, कोई कनेक्शन नहीं था, इसलिए भी वो एक कमजोर प्रत्याशी के तौर पर यहाँ माने जा रहे थे।
जी।
संगठन में भी विरोध हुआ, जिसके बाद अब कई दिनों बाद अतुल प्रधान का नाम सामने आया है। ऐसे में देखना होगा कि अतुल प्रधान कितना गेन कर पाते हैं Samajwadi Party के लिए और क्या वो ऐसा माहौल बना पाते हैं जिससे यहाँ जो BJP के प्रत्याशी हैं उनसे मोर्चा ले सकें।
हाँ।
जी
बिल्कुल, बात अगर की जाए नरेंद्र, आप जिक्र कर रहे हैं भानु प्रताप का टिकट कटा है, अतुल प्रधान को प्रत्याशी बनाया गया, तो जाहिर तौर पर जो जमीनी कार्यकर्ता होंगे, जो उनके समर्थक होंगे, क्योंकि अब चुनाव में बहुत कम वक्त बचा है, तो किस तरह की नाराजगी है Samajwadi Party को, किस तरह की अंतरकलह झेलनी पड़ सकती है, आगे वाले चुनाव में इसका क्या इंपैक्ट है, जमीन पर क्या कुछ हलचल चल रही है, जमीनी हकीकत क्या है, नरेंद्र बताइए।
देखिए, यहाँ पर जो लोकसभा का चुनाव है उसको एक कॉम्बिनेशन है दलित और मुस्लिम का, वो किसी भी प्रत्याशी के लिए वरदान जैसा है। अगर वो उसको एक तरफा मिल जाता है तो उसकी जीत जो है वो सुनिश्चित होती है। शायद यही कहीं दिमाग में रहा होगा Samajwadi Party हाईकमान के, जो यहाँ पर भानु प्रताप जो दलित कैटेगरी से आते हैं उनको यहाँ पर टिकट दिया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि जब वो अछूते चेहरे थे तो उनको यहाँ कोई पहचानता नहीं था, तो आखिर कोई कैसे उनको वोट देगा। अब बात अगर करें अतुल प्रधान की, तो अतुल प्रधान की पत्नी पिछले साल जो निकाय चुनाव हुआ था उसमें मेयर का चुनाव लड़ी थी और तीसरे नंबर पर रही थी, करीब सवा लाख के आसपास वोट उन्होंने पाया था। जो मुस्लिम है वो बिखर गया था और सवा लाख से ज्यादा वोट जो है वो ए I am I am को मिला था। जो ये वो मुस्लिम था जो Samajwadi Party के जो प्रत्याशी यहाँ से खड़े गए, खड़े किए गए थे उनके खिलाफ था। इसके अलावा जो स्थानीय Samajwadi Party के नेता हैं वो सब उस प्रत्याशी के खिलाफ थे। बिल्कुल वही समीकरण एक बार फिर से बन रहा है। रफीक अंसारी ने कल नामांकन पत्र खरीदा था, लेकिन वो दावेदार तो थे मगर उनका नाम घोषणा नहीं हुआ, तो समझा जा सकता है कि नाराजगी वहां भी देखने को मिलेगी।
जी
इसके अलावा शाहिद मंजूर और अतुल प्रधान के बीच जो नाराजगी है वो लंबे समय से चली आ रही है, उसको खत्म करने की कोशिश भी पार्टी हाईकमान ने की।
जी ये नाराजगी कहीं पार्टी पर भारी ना पड़ जाए, गठबंधन पर भारी ना पड़ जाए। आपके पास मैं वापस लौटूंगी। मुरादाबाद से सहयोगी दीपचंद जोशी जुड़ चुके हैं। दीपचंद।